प्रधानमंद्री नडेंद्र मोदी ने शुक्रवार को देश का पहला स्वदेशी एरक्राफ्ट केरियर आयनेस विक्रांत नेवी को सौप दिया उन्होंने नया नौसेना द्वज का भी अनावरन किया उन्होंने कहा कि इस पर पहले गुलामे का प्रतिक था जिसे हमने हटा दिया है और नया नौसेना द्वज शिवाजी को समर्पित है गुजरात के अरावली के कृष्णापुर के पास एक तेज रफ्तार कार ने शुक्रवार सुबह पैदल चल रहे बारा यात्रियों को कुचल दिया छे यात्रियों की जगह पर ही मौत हो गई इनमें से ज़दा तर यात्री पंच महल जिले के कालोल के रहने वाले थे सभी अंबाजे दर्शन के लिए पैदल जा रहे थे हादसे की वज़व अभी तक पता नहीं चल पाई है गाटी में एक और गैर कश्मेरी पर शुक्रवार को आतंकवादी हमला किया गया पुलवामा में आतंकियों ने एक मज़़ूर को गोली मार्दी उसे अस्पताल में भर्ती किया गया है उसकी हालत फिलहाल सीर बताई जा रहे है पुलिस ने बताया कि इलागे में आतंकवादीों की तलाश के लिए सर्च आपरेशन चला जा रहा है मज़़ूर का नाम मुनिरूल इसलाम है और वह पश्चिम बंगाल का रहने वाला है जारखन में जारी सियासी उठापटक के बीच राज्यपाल रमेश पैस दिली के लिए रवाना हो गए बताया जा रहा है कि वो अमेच शाह से मुलाकात कर सकते हैं पुरुवार को ही महागट बंदन के नेता उन्हें राज्यपाल से मुलाकात की थी राज्यपाल को ग्यापन स्वापकर मुखे मंत्री पर स्थीति स्वस्ट करने को कहा था CBI की डिप्टी लीगल एडवाइजर पद पर कारीरत जितिंद्र कुमार ने आत्महत्या कर ली है उनका शव फ्लैट की बालकरी में बैल्ट के सहारे लटका हुआ था बैल्ट के डिफेंस कॉलोनी एरिया के हुडको प्लेस में के अधरसरकार की तरफ से मिले फ्लैट में अक्यले रहते थे नुका परिवार हिमाचल के मंडी जीले में रहता है जितिंद्र कुमार की आत्महत्या की सूचना मिलने पर पुलिस ने शव को पोस्ट माटम के लिए एम्स दिल्ली भेज दिया है पुलिस ने मामले की जान शुरू कर दी है उनके पास सुसाइट नोट भी मिला है जिसमें लिखा है ये उनकी मौत का कोई भी जिम्मेदार नहीं है जितिंद्र कुमार ने आत्महत्या क्यों की इसकी वज़ा अभी साफ नहीं हो पाई है कर देले का देखा है